नमस्ते मेरी प्यारी जनतागण, कैसे हैं आप सब? I hope you all guys are doing good, great and safe at your places. मेरा नाम है पलक राजपूत, आप सभी की कॉमर्स वाली दीदी एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सभी का Padhle 11th commerce पे। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है ledger, जो कि आप लोगों का बेसिक चैप्टर्स में से आता है, जो जर्नल के बाद हम लोग बनाने वाले हैं। और ये टॉपिक बहुत छोटा सा है और बहुत सिंपल है और बहुत ईजी है, मतलब सिंपल और ईजी सेम ही होता है, ठीक है। तो बिफोर वी स्टार्ट हम कुछ शेयर कर देते हैं। जैसे कि आपके पास में अब आ गया है Padhle app, जिसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। उसके ये कुछ फीचर्स हैं, ये कुछ फीचर्स में कि आपको ऑफलाइन लेक्चर्स मिलेंगे, Ad-Free एक्सपीरियंस है, सारे नोट्स मिलेंगे, आपके जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उनकी सभी के चैप्टर के नोट्स आपको आपके ऐप पे मिल जाएंगे और आप उन्हें डाउनलोड भी कर सकते हैं और कभी भी कहीं भी देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में हम हमारा टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं, तो आप लोग इसे नोट डाउन भी कर सकते हैं अपनी नोट्स कॉपी के अंदर अंदर। एंड सबसे पहले जब मैं ledger पढ़ा रही हूँ तो मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूँ कि ये बहुत ईजी है, क्योंकि इसको स्कूलों में इतना सारा ऐसा कर देते हैं ना कि यार बहुत डिफिकल्ट है और एग्जाम में क्वेश्चन कुछ तो भी पूछ लेते हैं तो बच्चे थोड़ा सा डर जाते हैं। तो डरने की कोई बात नहीं है, ईजी चैप्टर है। अब ईजी कैसे है कि आप लोगों ने ledger से पहले पढ़ा होगा जर्नल। जर्नल में हम लोगों ने क्या चीज़ें देखी थी कि हम लोगों ने कुछ बेसिक एंट्रीज को सॉल्व किया था, कॉम्प्लेक्स एंट्रीज को सॉल्व किया था और ट्रांजैक्शंस को राइट डाउन किया था हमारी एक जर्नल बुक के अंदर। जर्नल के बाद हम लोग बनाने वाले होते हैं ये ledger. ledger में हम लोग जो चीज़ें करते हैं कि इसके कुछ फीचर्स ये हैं कि ये सबसे पहले तो फाइनल एंट्री होती है, बुक्स ऑफ फाइनल एंट्री, मतलब इसके बाद में आप कहीं भी और एंट्री नहीं कर रहे होते हो। इसके बाद फिर आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर किए जाते हैं जो कि आप ईयर एंड पर कर रहे होते हो, मंथ एंड पर होते हैं, हाफ ईयरली होते हैं, क्वार्टरली होते हैं, वीकेंड्स पे होते हैं, तो वो जैसा भी होता है अकॉर्डिंग टू फर्म वाइज होता है। तो ledger जो होती है वो हमारी फाइनल एंट्री की बुक होती है। इसके बाद आप एंट्री नहीं, आप स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करते हो और वो कौन से होते हैं आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। फिर इसे बोलते हैं प्रिंसिपल बुक ऑफ अकाउंट्स, ठीक है, ये मेन बुक होती है। अब सबसे पहली चीज़ कि मेन बुक क्यों होगी, प्रिंसिपल बुक क्यों होगी, क्योंकि जब हम जर्नल पढ़ रहे थे तो जर्नल में हमने क्या देखा था कि हम सारे ट्रांजैक्शंस को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर के अंदर रिकॉर्ड कर रहे होते हैं। पर अगर हमें कोई पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन चाहिए कि मुझे इस व्यक्ति के बारे में पता करना है, तो मैं वो पन्ने तो पलटा नहीं जाऊंगी नहीं कि कौन से पेज नंबर में मैंने रिकॉर्ड रखा होगा। तो उसके लिए for the ease of accountants, for the ease of organisations, ये ledger जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब कैसे कि इसमें ना हर व्यक्ति का अलग-अलग अकाउंट होता है। जैसे कि अगर आपके पास में राम अकाउंट है, आपने राम अकाउंट का मतलब हो गया कि पर्सनल व्यक्ति के साथ में आपके ट्रांजैक्शंस हैं, तो इस व्यक्ति के नाम की एक अलग, अ, अकाउंट पूरा बना होगा जिसके अंदर सारे ट्रांजैक्शंस इससे रिलेटेड कि आपने इसको डेबिट कब किया, आपने इसको क्रेडिट कब किया, कितना पे किया, कितना इससे आया है, तो वो आपको एक जगह पे कलेक्टिवली मिल जाएगा।
जर्नल में हमें ये कब किया होगा ये पता नहीं चलता है, तो ये एक जगह पर मिल जाता है, इसलिए इसे बोलते हैं principal book of account. Summarised way के अंदर और क्लासिफिकेशन जो है, समराइज्ड और classified form of transactions. Classified वही कि किस किस का अकाउंट है वो आपको दिख जाता है, समराइज्ड मतलब कि छोटे फॉर्म में आ जाता है, ऐसे बहुत लेंदी ट्रांजैक्शंस नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये ledger के बारे में मेन इंट्रोडक्शन था कि ये ऐसे होता है। उसके बाद में इसके फीचर्स ये हैं कि ये प्राइम एंट्री होती है, इसके अंदर समराइज ट्रांजैक्शंस होते हैं, क्लासिफिकेशन होता है हर ट्रांजैक्शन का, Ram, Shyam, furniture account, debtor account, creditor account, हर किसी के बारे में आपको इसके अंदर क्लासिफिकेशन मिल जाता है। और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो है आपके पास में वो ये है कि ये आपकी जर्नल से प्रिपेयर होती है। ledger जो है वो कभी भी जर्नल के बिना प्रिपेयर नहीं कर सकते हैं। सबसे पहले you have to prepare journal, उसके बाद में आप ledger बनाएंगे। आपको एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस भी ऐसे आएंगे कि आपको एक क्वेश्चन दे देंगे, ट्रांजैक्शन दे देंगे, आपको पहले उनको जनरलाइज करना पड़ेगा, उसके बाद में आपको उन्हीं अकाउंट्स, उन्हीं ट्रांजैक्शन से ledger बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कुछ फीचर्स हैं छोटे छोटे, एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है, राइट फीचर्स ऑफ ledger, तो ये सारा आप लिख सकते हैं, ठीक है। अब यूटिलिटी की इसका यूज क्या है, सबसे पहली चीज कि हमारा काम बढ़ जाता है। काम कैसे बढ़ जाता है कि अगर किसी को पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन के बारे में पता करना है, सपोज मान लीजिए ईयर एंड पे आप लोगों के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का जो होता है वो ऑडिट होता है। अब ऑडिट में ये देखा गया कि राम अकाउंट मेरे पास में जो था उसमें एक हजार रुपये से लोअर बैलेंस आ रहा है, तो अब मैं जर्नल के उस पर तो जाऊंगी नहीं कि मैंने कहाँ पर राम को एंट्री किया होगा और वो देखूंगी, तो मैं कहाँ जाऊंगी, ledger में जाऊंगी, राम वाले पेज को खोलूंगी, उसमें वहां पे उसके सारे ट्रांजैक्शन का समराइज्ड फॉर्म होगा, तो मैं वहां पर से स्क्रूटनी कर सकती हूँ, मैं वहां से मैच कर सकती हूँ कि मेरा एक हज़ार का बैलेंस कैसे कम आ रहा है। तो इसलिए ये डिवीजन ऑफ वर्क आ जाता है यहाँ पे, ठीक है। फिर है प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की ये आपको हेल्प करता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने में, क्योंकि जब आप ledger को टैली करवा देते हैं, इसी का जो क्लोजिंग बैलेंस होता है, सपोज मान लीजिए ये टी शेप अकाउंटिंग है, यहाँ पे आपका बैलेंस आता है, यहाँ पे आपके ट्रांजेक्शन्स आते हैं, यहाँ पे ट्रांजेक्शन्स आते हैं, और ये जो क्लोजिंग बैलेंस होता है ये आपका जाता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर, ठीक है। ये वाला जो बैलेंस होता है ledger के अकाउंट से जो आता है वो आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में लेकर चले जाते हैं, जो कि होती है आपकी बैलेंस शीट, ट्रायल बैलेंस और पी एंड एल अकाउंट, ठीक है। और इससे हमें रिजल्ट्स मिलते हैं। रिजल्ट हमारा यही होता है जो हमने यहाँ पे इस बैलेंस को निकाला हुआ है। तो ये हमारी ledger की यूटिलिटी है कि हमारा काम बढ़ जाता है और कम हो जाता है, हेल्प होती है हमको कि सब बर्डन नहीं आता है, ठीक है, स्ट्रेस नहीं होता है काम में हमारे पास में। अब फॉर्मेट ऑफ ledger बहुत ईजी होता है, ये टी शेप अकाउंटिंग होती है, पर फॉर्मेट वाइज में आप देख लो, डेट होती है, पर्टिकुलर्स होते हैं, जैसे जर्नल में ledger फोलियो होता था, यहाँ पर जर्नल फोलियो होता है। और रुपीस एज इट इज वापस debit credit side, date, particular, journal folio और रुपीस। ठीक है, अब ये आपकी टी शेप अकाउंटिंग होती है। और एग्जाम में आप लोग चाहें तो ये जर्नल फोलियो का जो कॉलम है इसे आप लोग उड़ा सकते हैं। ठीक है, इसके फॉर्मेट में से इसको आप लोग हटा सकते हैं। ये आपकी डेबिट साइड होती है और ये आपकी क्रेडिट साइड होती है। अब फॉर्मेट को शुरू करने से पहले most most important thing is कि आप लोगों को जो हमने स्टार्टिंग क्लास में पढ़ा था वो था हमारा एक क्लियर वाला कॉन्सेप्ट। अगर आपका क्लियर क्लियर है तो आप ये सारे अकाउंट्स इजीली प्रिपेयर कर सकते हैं। अब क्लियर में क्या था कि सी से मेरे पास में आता था कैपिटल, एल से मेरे पास में थी लाइबिलिटी, ई से थे एक्सपेंसेस, ए से था मेरे पास में असेट और आर से था मेरे पास में रेवेन्यू, या फिर इसे आप इनकम भी कह सकते हैं। वाओ व्हाट अ आई, कोई बात नहीं, ठीक है। अगर आपको ये पता है कि पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन से आपकी कैपिटल बढ़ रही है या कम हो रही है, लाइबिलिटी बढ़ रही है या कम हो रही है, एक्सपेंसेस बढ़ रहे हैं या कम हो रहे हैं, असेट बढ़ रही है या कम हो रही है, रेवेन्यू आ रहा है कि जा रहा है, तो आपके लिए ये फॉर्मेट मोस्ट इजी हो जाएगा। ठीक है, तो अगर ये कॉन्सेप्ट पता नहीं है तो वीडियोस पुराने देख लेना, वहां से आपको क्लियर का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा। इसी क्लियर के ऊपर आपका पूरा अकाउंट स्टेप टिका हुआ है। अगर आपको किसी भी ट्रांजैक्शन को ये क्लासिफिकेशन करते आता है कि इसका रिजल्ट जो है वो मेरे पास में कैपिटल होने वाला है, लाइबिलिटी होने वाला है, एक्सपेंस होने वाला है, असेट होने वाला है या रेवेन्यू होने वाला है, तो आपके लिए ईज हो जाती है। क्या ईज हो जाती है? डेबिट और क्रेडिट को क्लासीफाई करने में। अब फॉर सपोज डिफरेंस से पहले, हाँ, तो अगर ईज कैसे हो जाएगी, सपोज मान लीजिए मेरे पास में है कैपिटल, लाइबिलिटी, एक्सपेंसेस, असेट और रेवेन्यू या फिर इनकम। ठीक है, अब इसका रिजल्ट हम लोग देख लेते हैं कि रिजल्ट क्या होता है। अगर मेरी कैपिटल बढ़ती है तो कैपिटल को जब भी बढ़ती तो हम लोग क्या कर देते हैं, क्रेडिट कर देते हैं, और अगर कैपिटल मेरी कम होती है तो हम कर देते हैं डेबिट। लाइबिलिटी मेरी बढ़ती है तो हम उसे क्रेडिट करते हैं और कम होती है तो हम उसे डेबिट करते हैं। एक्सपेंसेस मेरे बढ़ते हैं तो मैं उसे डेबिट करती हूँ और कम होते हैं, हाँ अटक गई थी मैं थोड़ा सा, कभी कभी कंफ्यूजन हो जाता है गाइस, <laughs> और कम होते हैं तो क्रेडिट कर देते हैं। असेट अगर मेरी बढ़ती है तो मैं डेबिट करती हूँ, कम होते हैं तो क्रेडिट कर देती हूँ। इनकम मेरी बढ़ती है तो मैं उसे क्रेडिट करूंगी और कम होगी तो मैं उसे डेबिट करूंगी। ये होता है एक यूनिवर्सल मॉडर्न रूल। एक शॉर्ट फॉर्म, एक शॉर्ट ट्रिक निकाली हुई है कि आप क्लियर को याद रख लो कि कैपिटल बढ़ रही है तो आप क्रेडिट करने वाले हो, कम होगी तो डेबिट करने वाले हो। अगर ये आपको पता है, अब इसके पीछे के लॉजिक को कोई प-, ऐसा नहीं है कि क्यों डेबिट और क्रेडिट हो रहा है, बस ये कुछ यूनिवर्सल चीज़ें जो आपको याद करनी, इनको छेड़ना नहीं है, ठीक है। तो ये है वो क्लियर वाला कॉन्सेप्ट जो मैंने शॉर्ट में यहाँ बता दिया है कि रिजल्ट अगर कम बढ़ रहा है तो आपको क्रेडिट करना है, कम हो रहा है तो आपको डेबिट करना है। अब फॉर्मेट में अगर हम आते हैं तो फॉर्मेट में जो चीज़ जहाँ डेबिट हो रही है, सपोज मान लीजिए आप किसी डेबिट नेचर के अकाउंट्स के साथ में ट्रीट कर, ट्रीटमेंट कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप डेट डालेंगे, डेट सीक्वेंस वाइज आएगी, ऐसा नहीं है यहाँ एक तारीख कर दी फिर यहाँ पर एक, यहाँ पर एक जनवरी है तो यहाँ पर फिर आप इकतीस दिसंबर का ट्रांजेक्शन कर रहे हो, मतलब ईयर सही चलना चाहिए। अगर ये जीरो वन है तो फिर ये जीरो टू चलेगा, पर ये जीरो वन नहीं चलेगा, ठीक है। तो इस चीज़ का आप लोग बहुत अच्छे से ध्यान रखें कि सीक्वेंस वाइज आपका पूरा ट्रांजैक्शन चलते रहना चाहिए। हाँ, सीक्वेंस वाइज अगर आप किसी डेबिट नेचर के ट्रांजैक्शन के साथ में ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको लिखना है टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, ठीक है। जर्नल फोलियो का कॉलम हमेशा खाली आता है, पर रियल बुक्स के अंदर क्या होता है कि जिस पेज पे इसकी एंट्री करी हुई है वो पेज नंबर यहाँ पर लिख दिए जाते हैं, पर क्योंकि हमारे पास में इतना फोकस टाइम नहीं होता है तो हम एग्जाम में इस चीज़ को वेस्ट, अ, नहीं करते हैं, ठीक है, टाइम वेस्ट नहीं करते। और यहाँ पर आपका अमाउंट आ जाएगा, जो भी आपका एक्स वाई जेड अमाउंट है वो आप यहाँ लिखोगे। अब जब भी ट्रांजेक्शन होंगे, सपोज मान लीजिए कि अगर ये ट्रांजेक्शन बढ़ रहा है तो ये टू साइड पर ही आएगा कि टू एक्सपेंसेस आ जाएगा, टू सैलरी आ जाएगा, ठीक है, कुछ तो भी एक्स वाई जेड चलता जाएगा। और फिर आपको टोटलिंग करनी, वैसे ही सेम चीज़ यहाँ पे भी होगी, यहाँ पे बाय साइड चलेगी कि बाय बैलेंस आ जाएगा या फिर बाय जो भी ट्रांजैक्शन हुआ है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। एक दो अकाउंट मैं बता देती हूँ, उसके हिसाब से आपको यहाँ पे देखने में ईज हो जाएगा। फिर आप यहाँ पे अक-, लिख देंगे, अब डेबिट साइड का जो बैलेंस है उसको टोटल करना है और क्रेडिट साइड के बैलेंस को माइनस करते जाना है, मतलब इधर के टोटल को इससे माइनस करना है, जो बैलेंसिंग फिगर होगा वो आ जाएगा आपका बाय बैलेंस कैरिड डाउन।
और जो वो ये जो बैलेंस है वो कहाँ जाता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर। ठीक है, समझ में आया? तो ये बेसिक सा फॉर्मेट है आपके पास में कि डेटर साइड के साथ में टू बैलेंस ब्रॉट डाउन होता है, अगर क्रेडिटर अकाउंट है तो बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन होगा और उसका जो रिजल्टिंग फिगर आएगी वो टू बैलेंस कैरिड डाउन पे आ जाएगी। तो ये फॉर्मेट है। अब डिफरेंस अगर हम देखें जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है और 11th के एग्जाम में क्वेश्चन से ज़्यादा कई बार डिफरेंस पूछे जाते हैं, तो बेसिस ऑफ डिफरेंस में अगर आप लोग देख रहे हैं तो यहाँ पर है एंट्री। एंट्री जो होती है वो ओरिजिनल एंट्री, जर्नल जो होती है वो ओरिजिनल एंट्री की बुक्स होती है। यहाँ पर आप सबसे पहले पहले ट्रांजेक्शन्स को एंट्री में डालते हैं। ledger में आप सेकेंडरी एंट्री कर रहे होते हो कि जर्नल से जो एंट्रीज आई हैं उसको हम लोग पोस्ट कर रहे होते हैं। रिकॉर्ड जो होता है वो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में होता है जर्नल के अंदर, पर वहीं पर हमारे पास में जो ledger की बुक है वो एनालिटिकल ऑर्डर में चलती है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में नहीं चलती है। मतलब कि ये अकाउंट्स वाइज जाती है, ट्रांजैक्शन वाइज नहीं जाती है। क्लासिफिकेशन ऑफ डेटा जो होता है, the basis of recording in journal is transaction, ठीक है। वहीं पर ledger जो होती है वो पोस्टिंग होती है। यहाँ पर हम रिकॉर्ड कर रहे होते हैं और ledger में हम उन्हीं रिकॉर्डिंग ट्रांजैक्शंस को पोस्ट कर रहे होते हैं। प्रोसेस ऑफ रिकॉर्डिंग इसको कहते हैं जर्नलाइजिंग। जो हम एंट्रीज जर्नल के अंदर डालते हैं उसे हम जर्नलाइजिंग कहते हैं, और जब हम ledger में जर्नल को पोस्ट कर रहे होते हैं तो उसे पोस्टिंग कहते हैं। तो ये छोटा सा डिफरेंस है आप सभी की टी एस ग्रेवल्स में और बहुत सारा सारा लिखा हुआ है, पर ये मेन पॉइंट्स हैं और ये छोटे छोटे से पॉइंट्स हैं, बस ये की पॉइंट्स याद रख लेना। और ये बेसिस ऑफ डिफरेंस जो है कि एंट्री किसमें कैसे होती है, रिकॉर्ड क्या होता है, क्लासिफिकेशन ऑफ डेटा किस चीज़ के ऊपर होता है, और प्रोसेस ऑफ रिकॉर्डिंग जर्नल में क्या कहलाती है और ledger में क्या कहलाती है। ठीक है, तो ये तो हो गया हमारा डिफरेंस। अब हमारा ये रिजल्ट हो गया। अब आपको बताते हैं अकाउंट। अकाउंट में अगर हम देखें तो हम सबसे पहले ले लेते हैं कि एक्सपेंस अकाउंट। सपोज मान लीजिए एक सैलरी अकाउंट है। अब हम लोगों ने पहले पहले लेक्चर में देखा हुआ था कि हम हमेशा as a business point of view से सोचेंगे कि मैं एक मैं एक बिजनेस हूँ और बिजनेस के लिए सैलरी जो होने वाला है वो होता है एक्सपेंस। वरना बहुत सारे बच्चों के माइंड में आ जाएगा कि सैलरी तो मुझे रिसीव हो रही तो मेरी इनकम है तो एक्सपेंस कैसे हुआ, लेकिन बिजनेस के लिए सैलरी हमेशा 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 एक एक्सपेंस होता है। तो जब ये आप अकाउंट बनाओगे तो अकाउंट बनाने के लिए बेसिक फॉर्मेट जो फॉलो किया जाता है वो ये होता है, ये आपकी डेबिट साइड होती है और ये आपकी क्रेडिट साइड होती है।
अब आप बिजनेस हो, आपके लिए सैलरी जो है वो एक एक्सपेंस अकाउंट है, ठीक है। अब अगर आप सैलरी दोगे, सबसे पहले तो आपके पास में कोई आउटस्टैंडिंग बैलेंस बचा होगा तो वो आप उसे यहाँ उतार दोगे जर्नल में से देख देख के। और उसके बाद में आप जब भी सैलरी पे करते हो तो सैलरी पे करने की एंट्री क्या होती है कि हम किसी भी व्यक्ति को सैलरी दे रहे होते हैं, ठीक है, तो या तो हम सैलरी, सैलरी अकाउंट डेबिट कर देते हैं और हमने टू कैश दिया है या टू बैंक दिया है वो कर क्रेडिट कर देते हैं, और नरेशन में आप लोग लिख देते हो बीइंग सैलरी पेड। अब इस ट्रांजैक्शन के अंदर कुछ बातें याद रखो, जिस चीज का अकाउंट बना रहे हो उसका नाम उस अकाउंट में नहीं आएगा। दैट मीन्स कि ये जो एंट्री आपने पोस्ट करी है, सॉरी रिकॉर्ड करी है, ये कैसे जाएगी यहाँ पर, ये अपोजिट साइड पे आती है, to cash. Salary account debit हो रहा है किस वजह से, कैश की वजह से। आप लोगों को मैंने पहले भी बोला था कि ऑलवेज आस्क वाई, अगर वाई पूछोगे तो आपको ये दिख जाएगा कि मेरी सैलरी जो है वो डेबिट किस वजह से हो रही है, मेरे कैश की वजह से मेरी सैलरी जो है वो डेबिट हो रही है, ठीक है। मैंने किसी को सैलरी पे करी होगी, इस वजह से मेरा ये अकाउंट डेबिट हो रहा है। अब यहाँ पे जो बैलेंसेस आएंगे वो यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगे और वो आ जाएगा बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, ठीक है। ये बेसिक्स ऑफ फंडा है सैलरी अकाउंट के लिए। अब अगर ऐसे ही हम देखें कोई लाइबिलिटी अकाउंट बना देते हैं या फिर, अ, सपोज मान लीजिए कुछ एंट्रीज लिखते हैं और उस एंट्रीज को सॉल्व करते हैं, तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि कैसे करते हैं। एंट्रीज में अगर हम लिखें तो पहला अगर ट्रांजैक्शन हम देखते हैं, जो बेसिक से ट्रांजैक्शंस हमारे इलेवेंथ ट्वेल्थ में भी होते हैं, परचेस्ड फर्नीचर, दूसरा transaction salary paid, rupees paid to Ram, rupees received from Shyam, purchase building. In transaction को हम लोग अब <coughs> सॉरी रिकॉर्ड करते हैं। सबसे पहला है फर्नीचर को परचेज किया है, तो फर्नीचर को परचेज करने के लिए एंट्री क्या आएगी, furniture account debit to cash आ जाएगा, या तो पैसे दिए होंगे या अगर उधार पर खरीद कर लाए हो तो वेंडोर का नाम आ जाएगा, तो टू वेंडोर, ठीक है। ये आपकी पहली एंट्री है। दूसरी एंट्री में है सैलरी पे करी है, तो सैलरी को पे करा, एक्सपेंस बढ़ा है मेरा, सैलरी अकाउंट डेबिट, और पे कैसे करी होगी, कैश से या फिर बैंक से।
तीसरी एंट्री है रुपीस पेड टू राम। अब राम मेरा कोई लेनदार होगा, ठीक है, हाँ लेन, अ, देनदार होगा, सॉरी, ये मेरा क्रेडिटर होगा जिस वजह से मुझे इसको पैसे देने पड़े होंगे। अब मेरा क्रेडिटर जो है वो कम हो रहा है तो उसे मैं कर दूंगी डेबिट, मेरी लाइबिलिटी कम हो रही है तो Ram account debit to cash या फिर बैंक। फोर्थ वाले में है आपके पास में, आप लोगों को किसी डेटर से पैसे रिसीव करने थे, रिस-, रुपीज रिसीव्ड फ्रॉम श्याम। तो अब मेरा ये डेटर है और मेरे डेटर जो है वो कम हो रहे हैं। डेटर मेरी असेट होती है जिससे मुझे पैसे आने होते हैं, तो जब भी डेटर कम होते हैं तो हम उसे कर देते हैं क्रेडिट। तो जब भी डेटर से पैसे रिसीव हुए होंगे तो हम कर देंगे cash account debit to Shyam, ठीक है। फिफ्थ एंट्री कहाँ करें, यहाँ कर देते हैं। फिफ्थ एंट्री में आप लोगों ने बिल्डिंग खरीदी है, ये सभी को एंट्री आती है, आप लोग बोल भी रहे होंगे कि दीदी ये क्या पढ़ा रही हैं, पर क्योंकि इससे हम लोग ledger में कैसे जाएंगे ये आप लोगों को एक आइडिया आ जाएगा। बिल्डिंग खरीदते टाइम पे हमारे पास में बिल्डिंग बढ़ रही है तो बिल्डिंग को हम लोग डेबिट कर देते हैं, और हमने जैसे भी खरीदी होगी कैश दिया होगा तो कैश क्रेडिट हो जाएगा, बैंक से पेमेंट किया होगा तो बैंक क्रेडिट हो जाएगी, या फिर उधार पे खरीदी होगी तो वेंडोर का नाम आ जाएगा, ठीक है। और सिक्स्थ एंट्री जो है उसमें हम लोगों ने कैपिटल को इंट्रोड्यूस किया है, तो कैपिटल जब भी इंट्रोड्यूस होती तो उसकी एंट्री होती cash account debit to capital, cash account debit to capital, ठीक है। अब वो समझ लेते हैं कि कैसे, जब भी कैपिटल इंट्रोड्यूस होती तो मतलब हमारे बिजनेस में कैश को लेकर आ रहे हैं तो कैश हमारा बढ़ रहा होता है, तो कैश मेरी असेट होती है, कैश जब भी बढ़ता है तो डेबिट कर देते हैं। और क्योंकि कैश किस रूप में आ रहा है, कैपिटल के रूप में आ रहा है, तो कैपिटल जब भी बढ़ रही होती तो हम उसे क्रेडिट कर देते हैं। तो एंट्री क्या हो जाती है, cash account debit to capital, ठीक है। अब इनको पोस्ट करेंगे कैसे, आपने यहाँ पे ट्रांजैक्शंस तो देख लिए कि क्या-क्या ट्रांजैक्शंस थे। अब इनको पोस्ट करते वक्त आप लोगों को ये बातें याद रखनी है कि आपको समराइज कैसे करना है कि एक अकाउंट बनेगा मेरा फर्नीचर का, एक अकाउंट बनेगा मेरा सैलरी का, एक आएगा कैश का, एक मेरे डेटर का आएगा, एक मेरे क्रेडिटर का आएगा, सॉरी एक मेरे क्रेडिटर का आएगा, एक मेरा डेटर का आएगा और एक कैपिटल का बनेगा। तो जब भी अकाउंट बनाएंगे आप लोग, और एक बिल्डिंग आएगी, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ पर मोस्ट ऑफ द ट्रांजैक्शन जो है वो कैश वाले हैं, तो हम कैश अकाउंट बना के आपको बता देते हैं। जब भी कैश अकाउंट बनता है तो बताते हैं अभी कैसे बनता है कैश अकाउंट आप लोगों का। ये चैप्टर जो है मोस्ट ऑफ द लॉजिक पे डिपेंड करता है, और क्योंकि 11th में पढ़ाने को कुछ नहीं होता है स्कूल वालों के पास में, सीबीएसई के पास में, तो वो लोग ledger जैसा चैप्टर दे देते हैं। पर ledger जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है, क्योंकि ट्वेल्थ में आप जो भी अकाउंट बनाओगे, जो भी चैप्टर्स को सॉल्व करोगे, वो आपके इसी फॉर्मेट वाइज में होने वाले हैं। वो सारे अकाउंट जो है वो ledger में ही होते हैं, ठीक है। जो भी आप ट्रांजेक्शन्स और अकाउंट्स को प्रिपेयर करोगे वहाँ पे, वो सारे ledger अकाउंट्स होते हैं। इस वजह से इसका बेस क्लियर होना चाहिए। तो ऐसे पढ़ो कि आप कुछ लॉजिक सीख रहे हो, ठीक है, आप अपने फाउंडेशन को प्रिपेयर कर रहे हो, ईज हो जाएगा। तो हम बना रहे हैं कैश अकाउंट। कैश अकाउंट बनाने के लिए वही सिंपल सा चीज कि आप लोग ये डेबिट साइड करेंगे कि जब भी बढ़ेगा तो डेबिट और जब भी कम होगा तो क्रेडिट। अब बैक एंट्रीज पे देखो कि यहाँ पर मेरा जो कैश है वो कम हुआ है, और वो कम किस वजह से हुआ है, क्योंकि मैंने फर्नीचर खरीदा है। तो अपोजिट एंट्री कैसे आएगी, यहाँ पर आ जाएगी बाय फर्नीचर। मैंने जितने का फर्नीचर खरीदा होगा उस वजह से मेरा कैश जो है वो कम हो चुका है, ठीक है। अब दूसरी बार मेरा कैश, तब भी मेरा कैश कम हुआ, तो मेरा कैश कम किस वजह से हो रहा है, क्योंकि मैंने सैलरी पे करी है, तो बाय सैलरी। आप लोगों को अभी ये चीज समझ में आ गई होगी कि हम जिस अकाउंट को ledger में प्रिपेयर कर रहे हैं उसको हम नहीं लिखते हैं, बल्कि उसका अपोजिट इफेक्ट बताते हैं कि मेरा कैश बढ़ा क्यों, मेरा कैश कम क्यों हुआ, ठीक है। तो एक बार मेरा कैश कम हुआ क्योंकि मैंने फर्नीचर खरीदा, दूसरी बार मेरा कैश कम हुआ क्योंकि मैंने किसी को सैलरी पे कर दी। अब तीसरी बार में मेरे पास में मुझे किसी क्रेडिटर को पैसे देने थे तो मैंने अपने उधारी जिससे ली थी उसको चुका दी, इस वजह से मेरा जो कैश है वो कम हुआ। तो यहाँ पर आ जाएगा बाय क्रेडिटर, या फिर क्योंकि आपके पास में नाम प्रेजेंट है तो आप यहाँ पर राम भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब आपका कैश बढ़ा है, क्यों बढ़ा है, क्योंकि जिस डेटर से आपको पैसे लेने थे वो बहुत अच्छा व्यक्ति था, उसने आपको पैसे दे दिए तो पैसे आ गए। अब पैसे आ गए तो बढ़ रहा है कैश आपका, और किस वजह से, क्योंकि श्याम भैया ने हमारे ऊपर कृपा करी है और हमारे पैसे हमें वापस दे दिए हैं।
फिर आपके फिफ्थ ट्रांजैक्शन में आपका कैश कम हुआ क्योंकि आप लोगों ने बिल्डिंग परचेस कर ली है, तो वो बिल्डिंग जो है जिस वजह से मेरे कैश के बैलेंस के अंदर इफेक्ट आया है तो वो कम हो जाएगा। उसके बाद में कैपिटल की वजह से मेरा कैश बढ़ा है, कैपिटल इंट्रोड्यूस करी है मैंने, तो यहाँ पर आ जाएगा टू कैपिटल। अब इसके बाद में आता है रिजल्ट लेने की तैयारी। रिजल्ट कैसे कि आपको दोनों साइड के टोटल को लगाना है, जो भी शॉर्टर साइड होती है उस पर आपको बैलेंस लेके जाना है। सपोज मान लीजिए बैलेंस आ रहा है डेबिट साइड पे, तो टू बैलेंस कैरी डाउन, जितना भी बैलेंसिंग फिगर आ रहा होगा यहाँ पर, या फिर आपकी डेबिट साइड बड़ी है और क्रेडिट साइड कम है तो यहाँ पर बैलेंसिंग फिगर आ जाता है बाय बैलेंस कैरिड डाउन, और ये है आपका बैलेंसिंग फिगर। ठीक है, ये दोनों अकाउंट आपके क्लोज हो जाते हैं, दोनों साइड सॉरी टोटल लगाकर, और ये आपका अकाउंट प्रिपेयर हो जाता है। अब जो ये अकाउंट आपके सामने है ऐसे ही फॉर्मेट में आपके बाकी सारे अकाउंट भी बनेंगे। अब यहाँ से ही आप एंट्री अलग-अलग पोस्ट कर सकते हैं। अगर आप श्याम अकाउंट बनाओगे, सपोज मान लो अगर आप अभी यहाँ पर श्याम अकाउंट बनाते हो तो इसमें एंट्री क्या आएगी, बाय कैश। ठीक है, क्योंकि श्याम क्या हो रहा है मेरे पास में, यहाँ पर जो श्याम मेरा कैश जो है वो डेबिट हो रहा है। एंट्री जो आप लोगों ने देखी थी कि श्याम अकाउंट की एंट्री क्या है, यहाँ पर मेरा जो डेटर है वो कम हो रहा है। ठीक है, तो डेटर कम किस वजह से हो रहा है, क्योंकि डेटर ने पैसे दे दिए हैं, तो इसलिए हमको डेटर को कम करना पड़ेगा। ये क्रेडिट साइड है और ये उसकी डेबिट साइड है। ऐसे अपोजिट पोस्टिंग <coughs> सॉरी चलते रहती है। तो ये सारा ledger का छोटा सा कॉन्सेप्ट है आपके पास में। अब इसमें जैसे भी ट्रांजैक्शंस होंगे, सबसे पहले कोई भी कॉम्प्लिकेशन आता है तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स, अगर जो एक इंपॉर्टेंट टिप है मैं आप लोगों को दे देती हूँ चैप्टर के एंड में, बस यही है चैप्टर पूरी तरीके से। अब इसमें डिफिकल्टी लेवल क्या आ सकता है कि बच्चों को लगता है कि एंट्रीज क्या पूछ लेंगे, ट्रांजैक्शन क्या पूछ लेंगे, तो वो ledger का पार्ट नहीं होता है भैया, वो आप लोग जनरल में पढ़ के आ चुके हो, वो आप लोग बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स के साथ में बेसिक अकाउंटिंग इक्वेशंस को सॉल्व करते वक्त, वाउचर बनाते वक्त, ledger बना, जनरल की पोस्टिंग ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करते वक्त आप लोगों ने ये सारा कुछ सॉल्व किया हुआ था। अब इंपॉर्टेंट टिप्स में क्या है आपके पास में कि जब भी कोई कॉम्प्लेक्सिटी आ जाती है कि अगर हमें लग रहा है कि हम ऐसे डायरेक्ट सॉल्व नहीं कर पाते, सबसे पहली स्टेप क्या करो आप लोग कि आप लोग डाल दो उसकी एंट्री, और फिर एंट्री के बाद में आप उसके इफेक्ट को रिकॉर्ड कर दो।
कोई भी ट्रांजैक्शन है जो समझ नहीं आ रहा है कि अब इसका हम ledger में बाय साइड पे पोस्ट करना है, टू साइड पे पोस्ट करना है, क्या करें, तो सबसे पहले उसकी एंट्री डाल दो कि क्या एंट्री हो सकती है, उसके बाद में उसका इफेक्ट रिकॉर्ड कर दो, ठीक है। और जो बैलेंसिंग फिगर होता है, सपोज मान लीजिए अगर इसी कैश अकाउंट में बैलेंस अगर डेबिट साइड पे बच रहा है, मतलब आपके पास में जो है ओवरड्राफ्ट चल रहा है। ओवरड्राफ्ट का मतलब कि कैश तो कम था, हमने खर्चा मतलब आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया हो गया है कि मेरे पास पैसे कम थे लेकिन मैंने फिर भी उड़ा ज्यादा दिए हैं। लेकिन अगर वहीं पर आपके पास में बैलेंसिंग फिगर क्रेडिट साइड पे बच रहा होता है तो मतलब आप लोग पॉजिटिव वे में खेल रहे हैं कि आपके पास में सफिशिएंट बैलेंस है और आप उसका सही तरीके से यूटिलाइज कर रहे हो, क्योंकि यही आपके बैलेंसिंग फिगर जो है वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और ट्रायल बैलेंस में जाएंगे। तो अगर, और हमेशा याद रखो जो डेबिट साइड पे बैलेंसिंग फिगर आती है वो शो करता है क्रेडिट बैलेंस, और जो balance, balancing figure credit side पे आता है वो शो करता है डेबिट बैलेंस। तो हमारे पास में कैश का तो डेबिट बैलेंस ही आना चाहिए। अब वो क्यों शो करता है, क्योंकि जब आप नेक्स्ट ईयर में इसको ओपन करोगे तो जो अगर बैलेंसिंग फिगर क्रेडिट साइड के ऊपर आया है तो यही बैलेंस यहां पर आके हो जाता है टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। मतलब सॉरी ये शाम अकाउंट में नहीं आएगा, कंफ्यूजन ना हो इसलिए। बाय बैलेंस अगर क्रेडिट साइड के ऊपर है तो यहाँ पर आते आते जब आप नए साल में या नए महीने में इसको ओपन करेंगे तो ये बैलेंस आपके लिए हो जाएगा टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, ठीक है। और अगर आप यहाँ पर डेबिट साइड पे आपका बैलेंसिंग फिगर है तो नेक्स्ट ईयर या नेक्स्ट मंथ में आ जाएगा बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, ठीक है। इसलिए आपको ये क्वेश्चन भी एक एक नंबर में कभी एमसीक्यूज पूछ ले कि what does debit balance represent, तो डेबिट बैलेंस हमेशा क्रेडिट बैलेंस को रिप्रेजेंट करता है क्योंकि वो नेक्स्ट ईयर का, नेक्स्ट मंथ का ओपनिंग बैलेंस होता है। तो ओपनिंग साइड जो होने वाली वो क्लोजिंग बैलेंस की, अ, साइड बन जाती है, ठीक है। तो ये बात को याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब इसके बाद में तो अगर इंपॉर्टेंट टिप में है कोई कॉम्प्लेक्सिटी आती है तो एंट्री डालो, एंट्री के बाद में उसको रिकॉर्ड कर दो। हमेशा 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 फॉलो फॉर्मेट, क्योंकि फॉर्मेट के हमेशा मार्क्स मिलते हैं। अगर आपको कुछ भी नहीं आता है, भगवान नहीं करे ऐसा हो एग्जाम के अंदर, पर यदि कुछ भी नहीं आता है, कुछ भी पढ़ा नहीं है और सिर्फ फॉर्मेट ड्रॉ करके चले गए हो, तुक्का लगा दिया है टू बाय ब्रॉट डाउन कुछ भी करके, तो फॉर्मेट का वन मार्क्स हमेशा मिलता है आपको, एग्जाम्स में, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट टिप्स में कि कोई कॉम्प्लेक्सिटी है तो एंट्री डाल दो, एंट्री को इफेक्ट रिकॉर्ड कर दो और हमेशा फॉर्मेट को फॉलो कर लो। जर्नल फॉलो कर रहे हो तो जर्नल का फॉर्मेट बनाओ, ledger ड्रॉ कर रहे हो तो ledger के फॉर्मेट बनाओ। स्पीड अप करने के लिए आपको सिर्फ एक काम करना है और वो है आप लोगों के लिए सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस, ठीक है। क्योंकि मैं इतने दिनों बाद आई हूँ, मैंने भी बहुत सारा पढ़ा हुआ है गाइज। इंटर में बहुत पढ़ना पड़ता है, फाउंडेशन तो यूं ही ऐसा लगता है कि ऐसे चुटकी में हो जाती, पर इंटर में लिटरली बहुत पढ़ना पड़ता है। तो जो लोग भी सीए के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उन व्यक्तियों के लिए भी ये चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, क्योंकि अगर ledger ड्रॉ करते नहीं आता है तो बहुत डिफिकल्टी हो जाती है, ठीक है। खैर हालांकि कॉमर्स वालों के साथ में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। तो आई होप आप लोगों को ये बहुत अच्छा लगा होगा। और ledger इतना ही है, बस क्लियर याद रखो कि क्या हमारा बैलेंसिंग फिगर आ रहा है, हमारा जो ट्रांजैक्शन है वो किस रिजल्ट पे आ रहा है, डेबिट है, क्रेडिट है, कैपिटल है, लाइबिलिटी है, एसेट है, एक्सपेंस है या रेवेन्यू है, और उसके हिसाब से आप लोगों को पोस्टिंग करनी है, ठीक है। इसके अलावा इस चैप्टर के अंदर कुछ भी नहीं है। इसके जो बहुत सुंदर सुंदर प्यारे प्यारे नोट्स हैं, थ्योरी पॉइंट्स जो इंपॉर्टेंट है वो आपको ऐप पर ऑलरेडी अपलोडेड हैं, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। इसमें कुछ भी प्रॉब्लम हुई हो, कुछ भी समझ में नहीं आया हो तो प्लीज़ कमेंट डाउन, और आपको हमेशा अवेलेबल मिलेंगे हम 24/7। जो भी आप लोगों की कॉम्प्लेक्सिटी होती, डाउट होता है, कंफ्यूजन होता है, बिल्कुल खुले मन से पूछिए, क्योंकि पूछोगे नहीं और क्लियर नहीं करोगे तो पीछे रह जाओगे, ठीक है। तो क्लियर को क्लियर रखना और प्रैक्टिस करते रहना। जितने भी क्वेश्चंस हैं, आपको अगर लगता है कि आप लोगों को क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, तो टीएस के साथ साथ आप बाकी रेफरेंसेस एनसीईआरटी को भी सॉल्व कर सकते हैं। बाकी ऐप डाउनलोड करो और पढ़ाई करो बहुत अच्छे से। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, आप लोगों को सब समझ में आया हो। कुछ भी समझ में नहीं आया तो please do let me know in the comment sections. हम मिलेंगे नए वीडियो में जो कि आप लोगों का होने वाला है चैप्टर नंबर 10, जिसमें आप लोग बुक्स बनाना सीखेंगे, कैश बुक कैसे बनती है, परचेज बुक कैसे बनती है। तो वो वीडियो बहुत, वो भी बहुत ईजी चैप्टर्स हैं। अब आने वाले सारे चैप्टर ईजी हैं, ठीक है। तो हम मिलेंगे बहुत जल्द, तब तक अपना ध्यान रखें, घर पर रहें, सुरक्षित रहें। Jai Hind, Vande Mataram, bye bye, take care.